गाइज आज मैं आपको जो बता रहा हूं उसमें बहुत जबरदस्त सा एक गेम है, एक बिजनेस प्लान है। अगर आप में से कुछ लोगों का दिमाग ठनक जाए ना तो ये बहुत जबरदस्त तरीके से प्रॉफिट जनरेट कर सकता है। देखो मेरे पास इस टाइम पे आप लोगों के लिए दो टैब्स ओपन है, मेजरली वन टैब, मतलब दोनों ही अमेज़न के हैं, लेकिन अगर मैं दिखाऊं डिफरेंस तो this is the tab and this is the another tab. अब आप बोलोगे इन दोनों टैब में डिफरेंस क्या है? गाइस इन दोनों टैब में डिफरेंस खाली इनकी कंट्री का है। इस टैब से amazon.in खुला है और इस टैब से amazon.com खुला है। अब आप सबको पता है ना कि amazon.com, amazon.in क्या है? It's a e commerce website. लेकिन amazon.in जो है वो इंडिया के प्रोडक्ट सेल करता है इंडिया में, और amazon.com जो है वो प्रोडक्ट सेल करता है अमेरिकन्स को, है ना। अब दोनों में खास डिफरेंस देखना चाहोगे? आपको लगता है कि इंडिया में अगर अमेज़न का वेबसाइट है तो इसका ट्रैफिक जो होगा वो बहुत ताबड़तोड़ होगा, क्योंकि ये one of the biggest site है ई कॉमर्स में इंडिया में। एब्सोल्युटली आपकी बात बिल्कुल सही है, क्योंकि as per the similar web extension guys हमारा amazon.in का पर मंथ का सर्चेस है 303 मिलियन पर मंथ। वो 303 मिलियन का मतलब पता है आपको, 303 मिलियन मतलब तकरीबन हर महीने 30 करोड़ लोग इस वेबसाइट को ओपन करते हैं, which is humongous, बहुत बड़ा। इसीलिए तो जो इसके सेलर है वो बहुत अमीर होते जा रहे हैं, क्योंकि इस पे इतना प्रोडक्ट बिकता है कि सेलर लोग लाइक you know packing कर करके थक जाते हैं अगर वो अपने प्रोडक्ट को सही तरीके से अमेज़न पे बेच पाते हैं। तो आज का बिजनेस मॉडल पता है क्या है कि मैं आपको सिखाऊंगा कि अमेज़न पे कैसे आपको बेचना है, क्या बेचना है और क्या देख के बेचना है। तो आप बस वेट करो, लेकिन गेम सिर्फ यहीं तक ही नहीं है कि मैं आपको बोल रहा हूं कि अमेज़न पे बेचना है। गाइस अगर मैं आपको एक और इससे अपर लेवल चीज दिखा दूं तो आप हैरान हो जाओगे और आप भूल जाओगे कि अमेज़न के इंडिया में कुछ बेचना है। Guys I would prefer you to go with Amazon.com selling. Amazon US में बेचो, क्योंकि यूएस में अमेज़न का पर मंथ का ट्रैफिक है 2.7 बिलियन। जस्ट इमेजिन गाइस, 2.7 बिलियन का मतलब जानते हो आप, 270 करोड़, मतलब ऑलमोस्ट 10 टाइम्स ऑफ इंडियाज ट्रैफिक। मतलब इंडिया में गाइस 150 करोड़ की आबादी है, ऑलमोस्ट 150 करोड़, उसमें 303 मिलियन सर्चेस होके अमेज़न इतना बड़ा प्लेटफॉर्म बन गया है। और अमेरिका में सिर्फ 35 से 40 करोड़ यूजर बेस है, मतलब पूरी जनता ही 40 करोड़ है मैक्सिमम। उन लोगों ने मिलके 270 करोड़ बार अमेज़न ओपन करते हैं। मतलब अमेज़न इतना पॉपुलर है उस कंट्री के अंदर कि अगर इसमें कोई सेलर है तो मान लो वो अमीर होना उसका तय है। अमेज़न का अगर सेलर यूएस में है ना, वो अमीर डेफिनेटली हो पाएगा। And that is what this stat says. 2.7 billion guys, just think of it. Now जल्दी से आते हैं आप मुद्दे पे। मुद्दा क्या है गाइस? मुद्दा ये है कि क्या मैं इंडिया में रह के Amazon.com पे सेल कर सकता हूं? अगर सेल कर सकता हूं तो क्या करना चाहिए और उसको किस तरीके से करना चाहिए। देखो मैं आज आपको बताता हूं कि हां, आप इंडिया में रह के अमेज़न पे ग्लोबली सेल कर सकते हो, अमेज़न यूएस में सेल कर सकते हो, और उसके लिए अमेज़न के पास प्रावधान है, and that is Amazon global selling. Guys, Amazon global selling में आपको रजिस्टर करना पड़ेगा। नाउ आज इस वीडियो का पर्पस मेरा बिल्कुल भी ये नहीं है कि मैं आप लोगों को डिटेल में ये सारी चीजें करके दिखाऊं, मतलब स्टेप बाय स्टेप आपको हर चीज करके दिखाऊं कि देखो ऐसे करना होता है। नहीं, मेरा पर्पस ये नहीं है। मेरा पर्पस सिर्फ पहले ये है कि मैं आपको दिखाऊं कि ऐसा एक बिजनेस एग्जिस्ट करता है। बहुत कम लोग कर रहे हैं इंडिया से, बहुत मुट्ठी भर। और अगर आप में से किसी को करना है तो पहले प्रोसेस समझ लो और उसके बाद इसके डिटेल में जाएंगे, ताकि डिटेल में जाने वाले लोग जो हैं वो पहले अपना माइंड मेकअप कर ले, पहले प्रोसेस तो समझ लो कि कैसे होता है, है ना। तो उस केस के लिए मैं आपको बताऊंगा कि Amazon Global Selling एक ऑप्शन है जिसमें साफ लिखा है export to the USA, Canada, Mexico and global. तो यहां पर आके आपको सिर्फ रजिस्टर करना होता है फर्स्ट टाइम के लिए। रजिस्ट्रेशन का जो भी प्रोसेस होता है ये अपने आप ही आप जब क्लिक करोगे तो आगे बढ़ता हुआ आपको दिखा देगा कि आप अपना एड्रेस डालो, अपना ईमेल आईडी डालो, या अमेज़न का कोई एग्जिस्टिंग you know account है उसको लिंक करो वगैरह वगैरह, जीएसटी वगैरह, ये सब डालना पड़ेगा यहाँ पर। अब होगा क्या गाइस, जैसे आपने Amazon Global Selling के लिए रजिस्टर कर लिया है ना, तो यहां पर ये आपको हेल्प कर देगा पूरा डॉक्यूमेंटेशन में। मतलब इनफैक्ट डॉक्यूमेंटेशन बनाने के लिए भी आपको ये खुद ही हेल्प करेगा कि Amazon provide simplified export documentation for your global. तो मतलब आप मान के चलो कि आपको सिर्फ नियत बनानी है, मन बनाना है कि हाँ मुझे सेल करना है अमेज़न यूएस में, क्योंकि उसमें आपने ट्रैफिक देख लिया और ट्रैफिक से कन्वर्जन डेफिनेटली आएगा, क्योंकि इतना ट्रैफिक है कुछ तो कन्वर्जन आएगा। वो कुछ भी पता है कितना होता है, इंडिया से दस गुना ज्यादा। तो अगर आपके पास प्रोडक्ट है अमेरिका के लिए, मैं बताऊंगा कौन सा प्रोडक्ट हो सकता है, बस आप अपना नियत बना लो और एक बार मन बना लो, बाकी सब कुछ हो जाएगा। अब यहां पर क्या होगा, जैसे आप Amazon Global Selling पे रजिस्टर अपने आप को कर लेते हो, इसके बाद सिंपल आपको क्या करना है, आपको अपने प्रोडक्ट को अमेज़न पे शिप करना है, लाइक शिप योर प्रोडक्ट ना, ship your products from India to the US. इसमें भी आपको एक अकाउंट बनाना पड़ेगा, get started now. Account exactly नहीं है, बट गेट स्टार्टेड नाउ पे क्लिक करोगे, आपके पास Amazon Global Selling का अकाउंट ऑलरेडी होगा, दोनों से लिंक हो जाएगा। अब क्या होगा, ऐसा नहीं होगा कि हर पर्टिकुलर ऑर्डर पे अमेज़न आपसे पिक करेगा और यूएस भेजेगा, ऐसा नहीं होने वाला है। आपको एक बल्क में जो प्रोडक्ट है उसको एक जगह पैक करना है। फॉर एग्जांपल टी शर्ट मान लेते हैं, आपको 100 टी शर्ट पैक करना है और उसको इसके थ्रू, इस सर्विस के थ्रू अमेज़न के वेयर हाउस में पहुंचा देना है जो कि उसके अमेरिका में है। और जब भी कोई नया ऑर्डर आएगा वो उस वेयर हाउस से पिक करेगा और आपके ऑर्डर को फुलफिल कर देगा आपके कस्टमर के लिए। ये होता है पूरा जबरदस्त तरीका फॉर दिस ग्लोबल सेलिंग. तो अब बात आती है कि हमें बेचना क्या चाहिए। गाइस, अगर बेचना क्या चाहिए तो मैं बोलूंगा सबसे पहले अगर आपको बेचना है तो कुछ ऐसी चीजें बेचो, क्योंकि ग्लोबल सेलिंग है मतलब ऑलमोस्ट एक्सपोर्ट है, तो आप कुछ ऐसी चीज बेचो जो कि बहुत हल्का हो, बहुत इजी टू मैन्युफैक्चर हो, आपको उसमें बहुत तामझाम ना करना पड़े, ताकि अगर रिटर्न भी आए, रिटर्न आए और वो आप तक ना पहुंचे तो आपको इतना ज्यादा हर्ट ना करे और वो उसका मैन्युफैक्चरिंग यहां पर इंडिया में बहुत ही कॉस्ट इफेक्टिव हो। गाइस ऐसा कौन सा काम आप सोच पा रहे हो, जल्दी से बताओ। Guys I would be saying कि you can start selling T shirt on Amazon dot com, yes for US. उसके लिए मैं आपको एक काम करता हूं, मैं आपको एक टूल दिखाता हूं which is merch informer. Now merch informer एक ऐसा टूल है जहां पर जाके आप ये सर्च कर सकते हो कि इस टाइम पे कौन सा मर्चेंडाइज अमेजॉन पे धुआं मचा रहा है, मतलब ताबड़तोड़ चल रहा है। और अगर आप उसको किसी तरीके से रेप्लिकेट, अब रेप्लिकेट का मतलब ये मत समझना कि बिल्कुल हूबहू कॉपी कर दो, नहीं, आपको समझ आ जाएगा कि किस टाइप की चीजें ज्यादा चल रही है। आप अगर वैसा कुछ बना सकते हो तो आपके लिए ये सोने पे सुहागा होने वाला है। नाउ अब ध्यान से देखो मैं यहां पर क्या कर रहा हूं। Guys let's go for the product search. Product search पे चलते हैं और प्रोडक्ट रिसर्च के अंदर मर्च हंटर को क्लिक करना। The moment you will click on merch hunter, guys आप यहां पर आ जाओगे और यहां पर आपको बहुत ज्यादा कुछ नहीं करना है, सिर्फ छोटे से फिल्टर्स लगा। फिल्टर क्या है कि मैं चाहूंगा सर्च बाय बेस्ट सेलर, मतलब वो प्रोडक्ट मेरे सामने ज्यादा दिखे जो कि बेस्ट सेलर कैटेगरी में है, मतलब ज्यादा बिक रहे हैं। प्लस यूएस की मार्केट प्लेस होनी चाहिए ऑफ कोर्स, और ये सब कुछ मत करना, merch by Amazon shirt. And then यहां पर गाइस मैं आपको बता दूं, इसको आपको वन से लेके एक लाख रखना है। This is BSR ranking होती है। बीएसआर मतलब मतलब बेस्ट सेलर रैंकिंग। एक लाख से ऊपर की रैंकिंग अगर होगी ना तो इसका मतलब आप बहुत ज्यादा उसमें से सेल नहीं निकाल पाओगे, क्योंकि वो बहुत ही you know ऐसे प्रोडक्ट होते हैं जो कि मतलब you know down होते हैं या तो बहुत पीछे वाले पेजेस में होते हैं। तो आप एक से एक लाख रखोगे और एवरेज बीएसआर एक से पचास हजार रखोगे और उसके बाद आप कुछ नहीं करोगे, सिंपल आप यहां पर जाके सर्च कर दोगे। The moment I click on search, अब यहां पर आप देखना गाइस, ये रहे वो प्रोडक्ट जो कि अमेजॉन पे इस टाइम पे ताबड़तोड़ बिक रहे हैं। यस, अमेजॉन डॉट कॉम पे just look at it. MTV music television, ये एक टी शर्ट है, सिंपल टी शर्ट है, खाली इसमें प्रिंट है। अब ये जो प्रिंट है, आपके पास टी शर्ट अगर ब्लैक कलर की है, आप उस पर खाली ये प्रिंट करोगे इस टाइप का। आप तो ये नहीं कर सकते क्योंकि ये तो ऑलरेडी बिक रहा है, आप इस टाइप का प्रिंट करोगे। और प्रिंट करना भी बहुत इंडिया में आसान बात है, क्योंकि इंडिया में अगर मैन्युफैक्चरिंग की बात करूं तो बहुत इजीली इस टाइप के प्रिंट्स जो है हमारे आसपास अवेलेबल होते हैं। गाइस देख रहे हो, सोलह सत्रह डॉलर मान लो, सत्रह डॉलर का ये प्रोडक्ट बिक रहा है, सत्रह dollar, which is a very good you know amount, which is तकरीबन चौदह सौ रुपए का ये प्रोडक्ट यहां पर बिक रहा है। और हमारे इंडिया में ये प्रोडक्ट बनाने का मैक्सिमम खर्चा, मैक्सिमम बोल रहा हूं, अगर आपको होलसेल में बनाने को मिल जाए तो ये तकरीबन डेढ़ सौ से दो सौ रुपए के अंदर आपका बन जाएगा। मैं पांच सौ रुपए का शिपिंग ले लेता हूं पूरे इस दौरान, ठीक है, ऊपर से दो सौ तीन सौ रुपए का मैं अमेजॉन का फीस भी ले लेता हूं, तो भी गाइज आपका हजार रुपए का अगर ये प्रोडक्ट पड़ता है और आप इसे चौदह सौ में बेचते हो, और खासकर यूएस मार्केट में जहां पर बहुत ज्यादा प्रोडक्ट बिकता है, तो गाइज फिर भी चार सौ पांच सौ रुपए का आप आराम से मार्जिन यहां से निकाल पा रहे हो। गाइज इस प्रोडक्ट का एस्टिमेटेड सेल है आठ सौ दस एवरी मंथ, आठ सौ दस इसका एवरी मंथ का सेल है guys, just look at it. Same goes with अगर ये प्रोडक्ट देखता हूं, इट्स माय बर्थडे, ठीक है, इसमें भी ये तो 20 डॉलर का प्रोडक्ट है, इसमें भी तकरीबन 720 सेल पर मंथ होता है। और यहां पर देखो 720 सेल पर मंथ इस प्रोडक्ट का भी होता है। एमटीवी म्यूजिक टेलीविजन का ही है ये, सेम हैपन्स। देखो ये है निंजा टर्टल्स, राइट, और ये भी सत्रह डॉलर के है, 720 एस्टिमेटेड सेल्स है वगैरह वगैरह, आप देख लो यहाँ पर। तो इसका मतलब ये है गाइस कि अगर मुझे पता हो राइट तरीका कि मैं कौन सी चीज बेच सकता हूं, जो कि merch informer के मर्च हंटर में जाके मुझे ये पता लग रहा है कि हाँ मैं इस टाइप का जो टी शर्ट है उसको बेच के आराम से अमेज़न डॉट कॉम पे अपनी सेल्स निकाल सकता हूं। तो अब आपको बेसिकली क्या करना है गाइस, इसमें से किसी भी टाइप्स के 10-15 डिजाइन बना लो जो कि आपको यहां पर दिख रहे हैं, और इन 10-15 डिजाइन के मतलब तकरीबन 100-100 पीसेस बनवा लो, राइट। आपके पास मोटा मोटी कितना हो जाएगा, 1500 पीस का एक you know bulk हो जाएगा अगर आप उस लेवल पे करना चाहते हो। देखो मैं छोटे मोटे लेवल की बात नहीं कर रहा हूं, अगर कर रहे हो एक एक्सपोर्ट का बिजनेस कर रहे हो तो बहुत छोटे लेवल पे तो पॉसिबल नहीं है, तो बड़े लेवल पे करना पड़ेगा। तो अगर 1500 का आपका एस्टिमेशन है कि आप 1500 जो पीसेस हैं वो बना सकते हो, तो बना के आप फटाफट से ग्लोबल सेलिंग के लिए अपने आप को रजिस्टर कर लो। और जैसे आप ग्लोबल सेलिंग के लिए रजिस्टर कर लेते हो तो आप एक्सपोर्ट की कैटेगरी में आ जाते हो और आपको इमीडिएटली इनके इस शिप your product की सर्विसेज को लेके गेट स्टार्टेड now करके अपना वो पूरा प्रोडक्ट उठा के वहां पर सेंड कर देना है उनके वेयर हाउसेस में, और यहां पर अपने ग्लोबल सेलिंग में जाके सारा एसकेयू वगैरह बना लेना। बस आपको सेल आनी स्टार्ट हो जाएगी, एक बार सेल आनी स्टार्ट हो जाए और आपके प्रोडक्ट से जो कस्टमर है वो खुश हो जाए, तो गाइस आप यकीन मानो अमेजॉन आपको इतना भर भर के सेल देगा कि आप सोच नहीं सकते हैं, क्योंकि अमेजॉन उन प्रोडक्ट्स को ज्यादा बढ़ावा देता है एज पर their algorithm, जिनमें बहुत अच्छा खासा मार्जिन होता है। और जब हम अपने इंडिया से कोई प्रोडक्ट भेजते हैं जहां पर मैन्युफैक्चरिंग सस्ती है, प्रिंट सस्ता है, कपड़ा सस्ता है, वहां पर तो मार्जिन निकलेगा ही, तो वहां पर वो आपके मार्जिन के बेसिस पे बहुत ज्यादा सेल आपको प्रोवाइड कर सकते हैं। और एक बार सेल आना स्टार्ट हो जाए और अगर आप BSR best seller ranking category में आ जाते हो, क्योंकि देर सवेर आ ही जाते हैं लोग, तो आपकी लाइफ सेट हो जाती है इस एक्सपोर्ट बिजनेस में। I hope guys so far so clear. तो इसलिए पहले मन बना लो और डिटेल में जाना है तो मुझे कमेंट में करके बताओ। अगर कमेंट में सब कुछ सही रहा, मुझे लगा कि आप लोगों को इसकी डिटेल की जरूरत है, तो I will be giving you the detail video on how to do this export global business on Amazon. That's all for the day guys. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day, see you and bye.